दिमाचल परदेश में जल्द ही NDRF बटालियन चौदमी वाहिनी का स्थाई हैटक्वाटर बनने जा रहा है। केम की डेडिकेटड यूनिट रामपूर, नूरपूर और बदी ब्रोटी बाला में स्थापत की जाएगी। NDRF के कमांड़ेट बलजिंदर सिंग ने बताया कि इन डेडिकेटड यूनिट में 150 से अधिक जवान तेनात किये जाएगे जो करनों से लेस होंगे। वही में दो यूनिट बनाई जाएगी जिसमें एक यूनिट टेमिकल वा बाइलोजिकल आपदा से रेस्क्यों को अंजाम देंगी। और दूसरी प्राकरतिक आपदाओं के दुरान रेस्क्यों करेंगी। वहां पे रहेंगी इसके रावा हमने तीम रहेंगी। जो गॉलिक सिटी है हमाचल की उसको देखते हुए तीन रेस्कॉंस सेंटर हमने प्रस्ताविक कि इसको की हमाचल गॉर्मेंट ने सीम महोदेने लिय। जो प्रस्ताविक किया है जो इस पार को अग्री किया है जो अग्री किया है। जहां पर चल्ब हमारा पढ़ेंगा को यहां से चले जाएगा। तो एक डेडिकेटड एक कंपणी नूर्पुल में रहे की जो नूर्पुल के साथ साथ जो डिस्टिक्स हैं। चंबा डिस्टिक, कांगा डिस्टिक और हमीर्पुल डिस्टिक।